मानपता के इतिहास में कहीं भी या आज या भविश्व में इंसानी रिष्टे कभी भी स्थाई नहीं रहेंगे. हाला कि हर इंसान, हर इंसान जो थोड़ा सा रोमैंटिक बनता है, मान लेता है कि ये रिष्टा हमेशा के लिए एक सा रहने वाला है. एसी कोई चीज नहीं होती. रिष्टे में बदलाव होता रहता है, हमेशा. आपको इसे हर दिन निभाना होता है. एक दिन अगर आपने इसे ठीक से नहीं चलाया है, तो ये कहीं और जा सकता है. आम तोर पर आप लोगों को किस तरह की सजा देती हैं? पहले ही काफी सजा दी जा चुकी है, है न? पहले ही काफी कुछ हो चुका है. चिलाना, चिड़ चिड़ाना, बात न करना, हर चीज हो चुकी है. तो आप और कौन सी सजा देना चाहती हैं? आपके दिक्कत ये है कि दूसरी तरफ कोई पच्च्टावा नहीं है. जो वो करना चाहते हैं, वो नहीं, जो आप चाहते हैं कि वो करें, हमेशा. और हो सकता है कि वो आपके हित में न हो. लेकिन वो जो करना चाहते हैं, वो कर रहे हैं. ये सही है या गलत, मैं इसकी नैतिक्ता में नहीं जा रहा हूँ. मैं चाहता हूँ कि आप इस थिती को ठीक से समझे कोई इंसान वो कर रहा है जो वो करना चाहता है अब आपके हिसाब से उससे सजा मिलनी चाहिए शायद उन्होंने कोई कानून नहीं तोड़ा है वरना उन्हें वैसे भी सजा मिल जाएगी वो दो लोगों के बीच की समझ को तोड़ रहे है शायद आपने आपसी समझ को गलत समझा आप मानती थी कि ये समझ बिलकुल स्थाई है ऐसा नहीं है मानपता के इतिहास में कहीं भी या आज या भविश्व में इंसानी रिष्टे कभी भी स्थाई नहीं रहेंगे हाला कि हर इंसान हर इंसान जो थोड़ा सा रोमैंटिक बनता है मान लेता है कि ये रिष्टा हमेशा के लिए एक सा रहने वाला है ऐसी कोई चीज नहीं होती रिष्टे में बदलाव होता रहता है हमेशा आपको इसे हर दिन निभाना होता है एक दिन अगर आपने इसे ठीक से नहीं चलाया तो ये कहीं और जा सकता है आया ना नहीं, कृपिया इसे वैसे ही देखिए, जैसा ये है आपको इसे ठीक से चलाना होगा नहीं, मैं अपनी पूरी कोशिश कर रही हूँ जाहर है कि दूसरे को लगता है कि आपकी पूरी कोशिश उनके लिए काफी नहीं है मैं चाहता हूँ कि आप इसके साथ समझाता करें ये इस बारे में नहीं है मैं ये नहीं कह रहा कि वो जो कर रहे हैं वो सही है या गलत ये मेरे कहने की चीज नहीं है मैं बस इतना कह रहा हूँ कि लोग सदियों से ऐसे ही पेश आते रहे हैं और अब भी हैं मैं कह रहा हूँ कि सबसे पहले आपको ये समझना होगा कि रिष्टे कभी भी एक से नहीं होते कुछ चीजें बदलती रहेंगी, आपको कर्तब करते रहना होगा अगर आप पांच गिंदों से कर्तब कर रहें तो कभी-कभी एक गिर जाएगी इसके लिए काफी हुनर और ध्यान की जरूरत होती है हाँ या नहीं, आप मेंसे कई लोग शादिशुदा हैं क्या ये हुनर और ध्यान नहीं मांगती? अगर आप ध्यान नहीं देते, तो आपको पता भी नहीं चलेगा कि क्या हो रहा है इस पर बहुत ध्यान देना पड़ता है, है न? अभी-अभी किसे ने मुझे यॉरप के एक देश से फोन किया सद्गुरू, मैं बस घर के काम कर रही हूँ, मुझे आकर बचाईए मुझे यहां से अपने आश्रम ले जाईए, मैं बस घर के काम कर रही हूँ वो बरतन वगरे धो रही है, वो बहुत अमीर है, लेकिन उसके चार बच्चे हैं तो हर समय कोई ना कोई काम करने को रहता है, अंतहीन तरीके से और आज काम वाली नहीं आई, तो आपको बरतन धोने पड़ेंगे चार बच्चे हैं, आपको बर्तंद होने पड़ेंगे, और सारे काम करने पड़ेंगे तो मैं ये कह रहा हूँ, आपको ये समझना होगा, कि रिष्टा एक परिवर्तन शील हकीकत है ये स्थाई हकीकत नहीं है अगर आप एक स्थाई रिष्टा चाहते हैं तो आपको मरे हुए लोगों से रिष्टे बनाने चाहिए यही कारण है कि ज्यादतर लोग भगवान को चुनते हैं क्योंकि वो रिष्टा स्थाई होता है आप जैसे चाहें इसे संभाल सकते हैं अगर आपने उनके बारे में दस दिन तक नहीं सोचा और ग्यारवें दिन आप उनके बारे में सोचते हैं वो फिर भी वही होंगे आप ऐसा अपने पती या पत्नी या किसी और के साथ कीजिए तब कुछ और होगा आप कहीं चले गए व्यस्त हो गए भगवान को तीन साल तक भूल गए आप फिर सोच सकते हैं तब भी वही होंगे तो अगर आप स्थाई रिष्टा चाहते हैं तो आप आपको इंसानों को नहीं चुनना चाहिए इंसानी रिष्टे परिवर्तन शील है इस पर बहुत ध्यान देना पड़ता है तो इसलिए कुछ लोग अपने जीवन में ये तै करते हैं कि ऐसी चीजों को संभालने के लिए उनके पास समय और शक्ती नहीं है तो वो दूसरा रास्ता अपनाते हैं जहां ऐसा कोई बंधन नहीं होता वो अपनी आखे बंद कर लेते हैं और अपने में मगन रहते हैं वो ये परवा नहीं करते कि उनके आसपास कौन है या क्या है तो आप ऐसा नहीं कर सकते तो मेरे ख्याल से सबसे अच्छा होगा किसी को सजा देने की कोशिश में आप सिर्फ खुद कोई सजा देंगे वो जो चाहते हैं वो कर रहे हैं बहतर ये होगा कि आप ये देखिए कि आप अपने जीवन से वाकई क्या चाहती हैं आपको उनके साथ प्रतिक्रिया करने और उनके जैसी बेवकूफी भरी चीजे करने की जरूरत नहीं है आपको बस बैटकर इस पर गौर करना होगा जब आपके भ्रम टूड जाते हैं अभी आपके भ्रम टूड गए ये बहुत अच्छी बात है अगर आपके भ्रम टूड गए है तो इसका मतलब है कि जीवन आपको हकीकत के करीब ला रहा है, है न? तो यह आपके लिए एक मौका है, बैट कर ये देखने का कि मेरे जीवन की प्रकृती क्या है? देखे, जीवन का ये अंश, जीवन का एक संपूर नंश है, है कि नहीं? क्या ये आधा जीवन है? आप आदा जीवन है या पूरा जीवन? पूरा जीवन तो फिर ये इतना अधूरा क्यों महसूस करता है कि इसे एक दूसरे इंसान की जरूरत होती है इस जीवन को भरने के लिए ऐसा क्यों है? इस पर गौर करने का यही मौका है, है न? अगर ये पूरा जीवन है, तो ये अपने आप में संपूर्ण है, लेकिन अभी आपने इसे इस तरह से बना दिया है, कि ये उसके और उसके और उसके बिना नहीं रह सकता, तो कहीं न कहीं ये एक अधूरा जीवन है, या कम से कम इसको अपनी प्रकृति की पूर्णता का एह सास नहीं हुआ है, है न? जब जीवन आपके दर्वाजे पर इस तरह दस्तक दे रहा है, ये अपने भीतर गहराई से देखने का समय है, न कि कि किसी दूसरे के साथ प्रतिक्रिया करने और उन्हें सबक सिखाने का, किसी दूसरे को सजा देने से आपका जीवन रुपांतरित नहीं होने वाला, ये आपके जीवन को किसी भी तरह से सुन्दर नहीं बनाने वाला, आपको दो दिनों के लिए गटिया संतोष मिलेगा, उसके बाद आप उसके लिए भी अपरादबोध महसूस करेंगी, हां? शुरुवात में जब ये भावना तीवर होती है, आपको संत दोश मिलता है, लेकिन बाद में जब आप पीछे मुड़कर देखती हैं, आपको खुद पर शर्म आएगी, तो उस रास्ते पर मच जाएए, ये एक मौका है, कोई आपके लिए एक आध्यात्मिक आयाम खोल रहा है, वाकई, कोई आपको ये हैसास दिला रहा है, कि ये सब चीजें कितनी नाजुक हैं, वो आपको धोका दे सकते हैं, वो भाग सकते हैं, वो तलाग दे सकते हैं, या वो मर सकते हैं, है ना, अगर वो मर जाते हैं, तब आप ये नहीं सोचेंगे कि उसमें मुझे धोका दिया, क्या आप सोचेंगी, नहीं, लेकिन चाहे जो हो, आप आप क वंचित किया गया है नա मैतुपूर्ण बात यह है कि आप किसी चीज से वंचित हो गई है उसने यह कैसे किया सवाल यह नहीं है चाहे मौत से या तलाग से या धोके से या आप इसे जो भी कहें पर मूल रूप से आप वंचित हो गई आपको सिर्फ इसलिय वंचित किया जा सकता है क्योंकि आप ये विश्वास करने के भ्रम में हैं कि ये एक अधूरा जीवन है और इसे कहीं से दूसरे आधे इससे की जरूरत है नहीं, ये एक संपून जीवन है अगर आप एक संपूर्ण जीवन के रूप में विक्सित हुए हैं तो आप देखेंगे कि रिष्टे बिलको ललक प्रकृती के होंगे तब ये साथ आने और साजह करने जैसा ज्यादा होगा न कि निचोडने जैसा इसे रूपांतरित होना होगा अगर रिष्टे को रूपांतरित होना है तो आपको रूपांतरित होना होगा ये एक जबरदस्त मौका है जो किसी ने आपको दिया है ये कहना बंद कीजिए कि किसी ने मुझे धोका दिया है बस ये कहिए कि मुझे कोई भ्रम की अवस्था से परम सत्य की ओर्ध हकेल रहा है हमें उस व्यक्ति को धन्यवाद देना चाहिए